नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरना धर्म कोड के जरिए आदिवासियों को एकत्रित करना केंद्र की जिम्मेदारी, cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खतियानी जोहार यात्रा के दूसरे चरण के दूसरे दिन गिरिडीह में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रोजगार के मसले पर कहा है कि नौजवानों को धैर्य रखना चाहिए, बहुत ही जल्द हजारों वैकेंसियां निकलेंगी, हजारों युवाओं को रोजगार मिलेगा। उन्होंने कहा है कि 20 साल में इस प्रदेश में जो गंदगी फैलाई गई है उसे महज दो वर्षों में साफ नहीं किया जा सकता। सीएम सोरेन ने कहा है कि यदि 10 साल तक हमारी सरकार रही तो मैं Jharkhand को गुजरात के समकक्ष ले आऊंगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमने तीन वर्षों के कार्यकाल में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मानदेय वृद्धि, पुलिसकर्मी क्षतिपूर्ति अवकाश और पारा शिक्षकों के मानदेय वृद्धि जैसे कदम उठाए हैं। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमने साल 2021 में ही आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड लागू करने का कानून विधानसभा से पास कराकर केंद्र के पास भेजा। पिछले साल हमने 1932 के खतियान पर आधारित स्थानीयता और नियोजन नीति संबंधी कानून भी विधानसभा से पास कराकर केंद्र के पास भेजा। इन्हें संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल करने का आग्रह किया है। Jharkhand में मौसम का मिजाज अचानक बदल गया है। बुधवार को दिन भर आकाश में बादल छाए रहे। वहीं धुंध की वजह से राजधानी Ranchi सहित कई इलाकों में धूप खिली हुई नहीं निकली। सूरज की रोशनी में वह तपिश नहीं महसूस की गई जैसा आम दिनों में लोग महसूस करते थे। साथ ही लोगों को सर्द पछुआ हवा की वजह से ठंड का एहसास अधिक हुआ है। मौसम केंद्र Ranchi ने अपने ताज़ा मौसम पूर्वानुमान में गुरुवार को भी राज्य के दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भागों में सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आंशिक बादल छाए रहने का अनुमान जताया है। बता दें, राज्य के शेष भागों में मौसम शुष्क और आसमान साफ रहने की उम्मीद है। Jharkhand के बच्चों का गणित सुधरा लेकिन पाठ पढ़ने में कमजोर। Jharkhand के बच्चों का गणित सुधरा है लेकिन पाठ पढ़ने की क्षमता में कमी आई है। प्रथम संस्था द्वारा बुधवार को जारी असर 2022 ग्रामीण की रिपोर्ट में यह बात सामने आई है। Jharkhand के लिए अच्छी बात यह है कि यहाँ के स्कूलों में नामांकन बढ़ा है, वहीं अनामांकित बच्चों की संख्या लगातार घट रही है। रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand में अपनी कक्षा के स्तर के पाठ पढ़ने वाले कक्षा दो के बच्चों की संख्या में कमी आई है। 2018 में 18.7 प्रतिशत बच्चे ही अपनी कक्षा के स्तर का पाठ पढ़ते थे। यह आंकड़ा घटकर वर्ष 2022 में 13.2 प्रतिशत हो गया। यह गिरावट लगभग हर राज्य में देखी गई है। हालांकि कक्षा पाँच के बच्चे के अपने ग्रेड के अनुसार पाठ पढ़ने का आंकड़ा Jharkhand में स्थिर रहा है।
नक्सलियों ने की 22 जनवरी को Jharkhand बंद। Jharkhand में सक्रिय शीर्ष उग्रवादी संगठन भाकपा माओवादी ने 22 जनवरी को Jharkhand बंद की घोषणा की है। मिली जानकारी के मुताबिक भाकपा माओवादी के regional committee member Krishna Hansda की गिरफ्तारी के विरोध में Jharkhand बंद बुलाया गया है। गौरतलब है कि भाकपा माओवादी Jharkhand रीजनल कमेटी के प्रवक्ता आज़ाद ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर यह घोषणा की है। तेरह जनवरी को भाकपा माओवादी के regional committee member Krishna Hansda को पुलिस ने गिरिडीह जिला के डुमरी थाना क्षेत्र अंतर्गत फतेहपुर से गिरफ्तार किया था। कृष्ण हंसदा पर पुलिस ने पंद्रह लाख रुपए के इनाम घोषित कर रखा था। वहीं पुलिस ने कृष्ण हंसदा के पास से दो लाख रुपए कैश भी बरामद किए हैं। उनकी निशानदेही पर पारसनाथ इलाके में लगातार अभियान भी चलाया जा रहा है। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव 27 फरवरी को और 2 मार्च को काउंटिंग। भारत निर्वाचन आयोग ने बुधवार को Jharkhand के रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव की तारीख की घोषणा की है। इसके तहत 27 फरवरी 2023 को वोटिंग की तारीख निर्धारित की गई है। वहीं आगामी 2 मार्च 2023 को काउंटिंग होगी। इसको लेकर 31 जनवरी 2023 को गजट नोटिफिकेशन जारी होगा। वहीं नामांकन की तारीख 7 फरवरी 2023 को है। बता दें कि रामगढ़ के गोला आईपीएल गोलीकांड में कांग्रेस विधायक समेत तेरह आरोपियों को पाँच पाँच साल की सजा हुई थी। इसी सजा के तहत तत्कालीन विधायक ममता देवी की विधानसभा की सदस्यता रद्द होने के साथ यह सीट खाली हो गई थी। इधर उपचुनाव की घोषणा के साथ ही तत्काल प्रभाव से आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है। मरांग बुरु आदिवासियों के लिए करो या मरो की लड़ाई। मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा की शुरुआत कल से ही हो चुकी है। इस यात्रा की शुरुआत सालखान मुर्मू ने की है। यात्रा का दूसरा पड़ाव Ranchi शहर है। ऐसे में सालखान मुर्मू इस दौरान बातचीत में कहा है कि यह आदिवासियों का सबसे पवित्र पूजा स्थल है। किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत से पूर्व हम मरांग बुरु का नाम लेते हैं। ऐसे में हम अपने भगवान को बचाने के लिए अंतिम सांस तक लड़ाई लड़ेंगे। मरांग बुरु आदिवासियों का ही था। इतिहास में इस बात के कई साक्ष्य भी हैं। भारत सरकार को भी यह बात माननी होगी और मरांग बुरु आदिवासियों को ही देना होगा। 21 जनवरी को गंगा विलास क्रूज के साहेबगंज पहुंचने की संभावना। दुनिया का सबसे लंबा जलमार्ग तय करने वाले गंगा विलास क्रूज के अपने निर्धारित तारीख से पहले Jharkhand के साहेबगंज पहुंचने की संभावना है। पहले गंगा विलास क्रूज 23 जनवरी की शाम साहिबगंज पहुंचने वाली थी, पर विदेशी सैलानियों के साथ सबसे लंबी यात्रा पर निकला गंगा विलास क्रूज अपने तय समय से पहले 21 जनवरी तक साहिबगंज पहुंचने की संभावना है। वहीं जिला प्रशासन ने विदेशी मेहमानों को गंगा विलास क्रूज के नीचे उतरने के लिए संचालन से परमिशन देने की अपील की है, जिससे विदेशी मेहमानों का जिला प्रशासन स्वागत कर सके और गंगा तट पर विदेशी मेहमानों के लिए कार्यक्रम आयोजित कर सके। बता दें कि यह क्रूज गत 13 जनवरी 2023 को वाराणसी से चलकर 1 मार्च 2023 को डिब्रूगढ़ पहुंचेगी।
हाथियों के डर से लातेहार के सैकड़ों ग्रामीण छोड़ रहे घर। जंगली हाथियों के डर से लातेहार जिला के महुआ डांड प्रखंड अंतर्गत सोहर और नेतरहाट पंचायत के सैकड़ों परिवार रात में घर छोड़कर दूसरी जगह शरण लेने को मजबूर हैं। बता दें, दर्जनों गांवों के लोग अपने अपने घरों को छोड़कर सड़क और नज़दीक सरकारी भवनों एवं खुले आसमान के नीचे इस ठंड में शरण लेने को मजबूर हैं। ग्रामीणों की शिकायत है कि वन विभाग की टीम हाथियों को भगाने की दिशा में ठोस प्रयास नहीं कर रही है। नेतरहाट के गांव होरमुंडा टोली के लगभग 150 परिवार अपने घरों को छोड़कर पिछले तीन दिनों से छोटे छोटे बच्चों को लेकर प्राथमिक विद्यालय होरमुंडा टोली में शरण लिए हुए हैं। कुछ तो खुले आसमान के नीचे मैदान में रात बिता रहे हैं। सिमडेगा में खतियानी जोहार यात्रा पर प्रशासन ने साप्ताहिक हॉट बंद करने का दिया निर्देश। सिमडेगा में 23 जनवरी 2023 को खतियानी जोहार यात्रा का आयोजन होना है। इसके तहत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आगमन को देखते हुए शहर के साप्ताहिक हॉट को बंद करने के जिला प्रशासन के निर्देश पर कांग्रेस पार्टी के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की नाराज हुए। उन्होंने चेताते हुए कहा है कि राज्य सरकार की छवि को जिला प्रशासन खराब न करे। उन्होंने 2024 में राहुल गांधी को देश के नए प्रधानमंत्री बनाने की बात कही। इधर जिला कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारियों के साथ बैठक करते हुए बंधु तिर्की ने कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए हैं। बता दें, सिमडेगा सर्किट हाउस में पत्रकारों से बात करते हुए बंधु तिर्की ने कहा है कि राज्य के मुख्यमंत्री खतियानी जोहार यात्रा के माध्यम से अंतिम व्यक्ति तक विकास योजनाओं को पहुंचाने में जुटे हुए हैं। छात्रों से मिले पलामू सांसद बीडी राम। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम के तहत बुधवार को पलामू के दो स्कूलों में पेंटिंग प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। पलामू सांसद बीडी राम के प्रयास से इसका आयोजन किया गया। शहर के हेरिटेज इंटरनेशनल स्कूल एवं बिमला पांडे मेमोरियल ज्ञान निकेतन स्कूल में पेंटिंग प्रतियोगिता हुआ। इसमें कक्षा नौवीं से ग्यारहवीं के करीब 1200 विद्यार्थियों ने भाग लिया। प्रतियोगिता में प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान हासिल करने वाले प्रतिभागी विद्यार्थियों को प्रमाण पत्र एवं स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। इसके अलावा 10 प्रतिभागी को सर्वश्रेष्ठ एवं 25 को श्रेष्ठ कला का प्रमाण पत्र भी दिया गया। हजारीबाग में तिरसठ दरोगा समेत एक सौ अड़तीस एएसआई का तबादला। हजारीबाग एसपी मनोज रतन चौथे ने जिलों में अपराध नियंत्रण एवं विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर तत्काल प्रभाव से बड़े पैमाने पर पदाधिकारियों का तबादला किया है। इसके तहत तिरसठ दरोगा समेत एक सौ अड़तीस सहायक अवर निरीक्षक की ट्रांसफर पोस्टिंग हुई है। एसपी ने आदेश दिया है कि अनुसंधान के लिए लंबित मामलों का प्रभाव तत्काल सौंपते हुए 24 जनवरी 2023 तक अनुपालन प्रतिवेदन समर्पित करना सुनिश्चित करें। एसपी ने एक साथ तिरसठ दरोगा को बदल दिया है। इसके तहत सदर थाना में पदस्थापित महिला पुलिस अवर निरीक्षक पूर्णिमा कुमारी को कटमदाग और नसीम अंसारी को विष्णुगढ़, रितेश कुमार शाह को बड़का गांव में किया गया।
खतियानी जोहार यात्रा से लौटते ही सीएम ने दो अधिकारियों पर गिराई गाज। cm Hemant सोरेन खतियानी जोहार यात्रा में गिरिडीह वापस लौटने के बाद दूसरे दिन बुधवार को गिरिडीह और कोडरमा जिले की योजनाओं के समीक्षा के दौरान तीन अधिकारियों पर कार्रवाई की है। इसमें मामलों के निष्पादन और योजनाओं के क्रियान्वयन में लापरवाही बरतने को ले गिरिडीह के तीसरी सीओ आसिम बाड़ा और कोडरमा के सतगावां तथा चंदवारा बीडीओ पर कार्रवाई शामिल की है। बताया गया है कि समीक्षा बैठक के क्रम में तीसरी अंचल के वादों का निष्पादन शून्य पाया गया। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने इस संबंध में तीसरी सीओ से जानकारी मांगी गई, लेकिन वे संतोषजनक जवाब नहीं दे सके, जिसके बाद मुख्यमंत्री ने उन्हें सस्पेंड करने की अनुशंसा करने का निर्देश गिरिडीह उपायुक्त को दिया है। पंकज मिश्रा की मुश्किलें बढ़ी। संताल में एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के विरुद्ध एक नया केस दर्ज किया है। यह केस साहेबगंज के जीरवाबाड़ी ओपी में पिछले साल 26 जुलाई को दर्ज प्राथमिकी के आधार पर दर्ज की गई है। इस मामले में पंकज मिश्रा के अलावा उनके सहयोगी पवित्र यादव और विष्णु यादव भी आरोपी बनाए गए। अब ईडी इस मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच करेगी। पंकज मिश्रा फिलहाल न्यायिक हिरासत में रिम्स में अपना इलाज करा रहे हैं। पंकज मिश्रा को ईडी ने पिछले साल 19 जुलाई को अवैध खनन के मामले में गिरफ्तार किया था। हाई कोर्ट ने सहायक अभियंता नियुक्ति मामले में दाखिल याचिका को किया खारिज। हाई कोर्ट के जस्टिस एस चंद्रशेखर व जस्टिस रत्नाकर भेगरा की खंडपीठ में सहायक अभियंता नियुक्ति की प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण दिए जाने को लेकर दाखिल अपील याचिका पर सुनवाई हुई। सभी पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने कहा है कि एकल पीठ का आदेश बिल्कुल सही है, इसमें हस्तक्षेप की जरूरत नहीं है, इसलिए अपील खारिज की जाती है। अदालत ने माना है कि जेपीएससी की ओर से पीटी परीक्षा का परिणाम जारी करने में कोई त्रुटि नहीं है। जो अभ्यर्थी शिफ्ट हुए हैं उन्हें ओपन कैटेगरी में रखा गया है। आरक्षण के आधार पर मेरिट वाले को रोका नहीं जा सकता और इसलिए इसे आरक्षण देना नहीं माना जा सकता। जैनियों का हो सकता है धर्म कोड तो आदिवासियों का क्यों नहीं, cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खतियान रैली को संबोधित करते हुए कहा है कि राज्य में जल्द ही पुलिस और शिक्षकों की बहाली की जाएगी। सरकार इस दिशा में काम कर रही है, इसमें हजारों युवाओं को नौकरी मिलेगी। वहीं सरना मुद्दे पर उन्होंने केंद्र सरकार से मांग की है कि जैनियों के लिए अलग धर्म कोड लागू हो सकता है तो आदिवासियों के लिए क्यों नहीं। उन्होंने कहा है कि अगर हमें 20 साल का मौका मिला तो Jharkhand गुजरात से भी आगे हो जाएगा। खतियानी जोहार यात्रा को लेकर गिरिडीह पहुंचे सीएम बुधवार को झंडा मैदान में दोपहर जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड होना आवश्यक है। जब जैनियों का धर्म कोड हो सकता है तो फिर आदिवासियों का क्यों नहीं।
गांव आए नक्सलियों का गांव वालों ने किया विरोध तो की अंधाधुंध फायरिंग। नक्सल प्रभावित बंदगांव थाना के कारिका गांव में पीएलएफआई नक्सलियों ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी है। इस घटना में एक ग्रामीण महिला घायल हो गई। घायल महिला को पुलिस ने देर रात खूंटी रेफर किया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उसे बेहतर इलाज के लिए Ranchi रिम्स भेज दिया गया। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार बंदगावा थाना क्षेत्र के कारिका गांव में मंगलवार की रात लगभग ग्यारह बजे आठ से दस की संख्या में पीएलएफआई नक्सली गांव पहुंचे थे। बाद में किसी कारण नक्सलियों का विरोध शुरू हुआ, जिससे पूरा गांव नक्सलियों के खिलाफ में खड़ा हो गया। इसी दौरान जान बचाने के लिए नक्सलियों ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। Jharkhand कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष पर हमला। Jharkhand कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष पर त्रिपुरा में हुए हमले की कांग्रेस पार्टी जमकर निंदा कर रही है। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने इसे लेकर भाजपा पर जमकर निशाना साधा है। वहीं मंत्री आलमगीर ने भी इस घटना की निंदा करते हुए दोषियों पर कार्रवाई की मांग की है। बता दें, त्रिपुरा के मजलिसपुर में कांग्रेस पार्टी की बाइक रैली के दौरान त्रिपुरा के कांग्रेस प्रभारी और Jharkhand कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार पर हुए जानलेवा हमला पर Jharkhand कांग्रेस ने चिंता जताई है। इस घटना में त्रिपुरा सरकार के मंत्री सुशांत चौधरी और भाजपा के कार्यकर्ताओं का हाथ बताया है। केंद्रीय बजट 2023 को लेकर Jharkhand वित्त विभाग ने केंद्र को दिए कई सुझाव। केंद्र सरकार के आगामी बजट को देखते हुए Jharkhand सरकार को भी केंद्र से कई उम्मीदें हैं। इस संबंध में Jharkhand वित्त विभाग की ओर से केंद्र सरकार को चिट्ठी भेजकर बजट में Jharkhand का भी ख्याल रखने का आग्रह किया गया है। बता दें, केंद्र सरकार द्वारा एक फरवरी को आम बजट पेश किया जाएगा। इस बजट को जहां अंतिम रूप देने में केंद्र सरकार जुटी हुई है, वहीं देश भर के लोगों की उम्मीद उस पर टिकी हुई है। आखिर वित्त मंत्री के पिटारा से क्या निकलेगा, वो बजट पेश होने के बाद ही पता चलेगा। इन सब के बीच अन्य राज्य की तरह Jharkhand सरकार ने भी केंद्र सरकार से कई मांगे रखी है। वित्त विभाग द्वारा भेजी गई चिट्ठी में Jharkhand सरकार ने केंद्र सरकार से कोयला कंपनी के पास बकाया एक पॉइंट तीन छः लाख करोड़ रुपए उपलब्ध कराने की मांग के अलावा जीएसटी क्षतिपूर्ति अवधि को पाँच वर्षों तक बढ़ाने का भी सुझाव दिया है। जेएसएलपीएस कर्मी 38 दिनों से धरना पर। Jharkhand राज्य आजीविका कैडर संघ के कर्मी पिछले 38 दिनों से राजभवन के समक्ष अपनी चार सूत्री मांगों को लेकर धरने पर हैं। जेएसएलपीएस के सचिव मुस्तकी राजा ने बताया है कि ग्रामीण विकास मंत्री से लेकर मुख्यमंत्री के पास भी हम गए, लेकिन मौखिक आश्वासन के बजाय कुछ नहीं मिला। हमें मौखिक नहीं लिखित आश्वासन दिया जाए। आजसू विधायक सुदेश महतो ने हमसे मुलाकात की। उन्होंने टेलीफोन के माध्यम से अधिकारियों से बातचीत भी की, पर सरकार अब तक सुध नहीं ले रही है। चतरा से आई अलका कुमारी ने बताया है कि अपने बच्चों को लेकर यहाँ हम धरना पर हैं। ठंडे में हमारी तबीयत बिगड़ गई है, लेकिन किसी भी अधिकारी और विधायक को हमारी फिक्र तक नहीं है।
देश के सर्वश्रेष्ठ डीएम की सूची में देवघर डीसी शामिल। देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री को नई दिल्ली में मंगलवार को एक्सीलेंस इन गवर्नेंस अवार्ड से नवाजा गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने यह अवार्ड इंडियन एक्सप्रेस द्वारा आयोजित कार्यक्रम में दिया। बता दें, भजंत्री को यह अवार्ड एमएसएमई कैटेगरी में मिला है। देवघर मार्ट के जरिए लघु व कुटीर उद्योगों को इंटरनेशनल मार्केट से जोड़ने की दिशा में किए गए काम के लिए श्री भजंत्री को उपरोक्त अवार्ड से सम्मानित किया गया। सम्मान समारोह में देवघर मार्ट पर एक लघु फिल्म भी दिखाई गई है। होमगार्ड के सभी जिला इकाई के कार्यों की होगी समीक्षा। होमगार्ड के सभी जिला इकाइयों के कार्यों की एडीजी सुमन गुप्ता समीक्षा करेंगी। यह समीक्षा गुरुवार को कुल नौ एजेंडा को लेकर की जाएगी। एडीजी गृह रक्षा वाहिनी एवं अग्निशमन सेवा के जरिए जारी किए गए आदेश में कहा गया है कि गृह रक्षा वाहिनी अंतर्गत सभी जिला इकाइयों के कार्यों की समीक्षा की जाएगी। सभी जिला कमांडेंट सभी एजेंडा बिंदुओं पर संपूर्ण जानकारी तैयारी के साथ अनिवार्य रूप से खुद को समीक्षा बैठक में उपस्थित रहना सुनिश्चित करेंगे। धन्यवाद।